आज का वीडियो कुछ अलग होने वाला है। आज हम अभी तक मैंने जितने भी वीडियो बनाए हैं वो sport shoe, leather shoe, formal shoe, casual shoe के बनाए हैं और जितने भी सेगमेंट थे सब मेंस सेगमेंट थे। आज का वीडियो वुमेंस सेगमेंट का होने वाला है, गर्ल्स वुमेंस के हिसाब से। तो पहले मैं चाहता हूँ कि आप ये वीडियो देख लीजिए। वीडियो देखने के बाद मैं जो प्रोडक्ट अनबॉक्सिंग करने वाला हूँ, रिव्यू देने वाला हूँ, तो वो ज़्यादा बेहतर आपको समझ में आएगा। तो पहले आप ये वीडियो देखिए, फिर आगे का वीडियो आगे बात बढ़ाते हैं। पहले आप वीडियो देखिए। आपने ये वीडियो देखी। एक्चुअली में क्या होता है कि हमारे घर में बहनें हैं, माँ हैं, मम्मी हैं और जितनी भी लेडीज़ें हैं, चाची हैं, दादी हैं, नानी हैं, बहन हैं, वाइफ हैं, जितनी भी हैं लेडीज़ें होती हैं, जनरल ये प्रॉब्लम होती है कि वो छोटी एज से ही हील पहनने लगती हैं। तो हील से क्या होता है, हमारे एक बॉडी का स्ट्रक्चर होता है, एक बैलेंस होता है बॉडी का। जब हम दोनों पाँव यूँ पैर रख के खड़े होते हैं तो एक बैलेंस होता है, बॉडी का एक स्ट्रक्चर होता है जो बैलेंस होता है। जिस तरीके से एक आप आपने गाड़ी, अगर आपके पास कार होगी तो आपने व्हील बैलेंसिंग कराई होगी और अलाइनमेंट कराया होगा, वैसे बॉडी का भी एक अलाइनमेंट होता है, एक बैलेंसिंग होती है जो कुदरती होती है। ऊपर वाले ने बना के भेजा है कि जब हम खड़े होते हैं सीधे तो वो पूरे बॉडी बैलेंस्ड होती है। पर क्या होता है, जब हम हील पहनने लगते हैं, लेडीज़ें हील पहनने लगती हैं, तो वो बॉडी का जो स्ट्रक्चर जो है और जो बैलेंस है और जो अलाइनमेंट है वो डिस्टर्ब होता है। लंबे समय तक हील पहनने से कि जहाँ पर प्रेशर आना चाहिए, प्रेशर पूरे पैर में डिस्ट्रीब्यूट होना चाहिए, पूरी बॉडी में डिस्ट्रीब्यूट होना चाहिए, वो होना बंद हो जाता है। वो एक स्पेसिफिक जगह पे, पंजों पे या हड्डियों पे पैर की वो स्पेसिफिक वेट एक्स्ट्रा पड़ने लगता है। तो उससे क्या होता है कि प्रॉब्लम शुरू होती है धीरे धीरे करके। स्टार्टिंग में तो समझ में नहीं आती, ये जब एज बढ़ती है लड़कियों की 25 साल के बाद 30 साल के बाद तो फिर क्या होता है कि कमर दर्द, घुटन दर्द और भी बहुत सारी प्रॉब्लम होने लगती हैं लड़कियों को हड्डी से ऑर्थोपेडिक जिसे कह सकते हैं हम, ऑर्थोपेडिक प्रॉब्लम होती है। फिर वो उसके बाद वो ढूंढती हैं कि डॉक्टर chappal मिले हमें और कंफर्ट चाहिए। फिर वो बहुत पैसा आप डॉक्टर की फ़ीस और दवाइयों में खर्चा करते हैं क्योंकि तकलीफ़ बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है। एड़ियों में दर्द होता है, पंजों में दर्द होता है, कमर तो एक आम सी प्रॉब्लम है कमर दर्द की लड़कियों में, लेडीज़ों में। तो इसको अवॉइड करने का यही तरीका है कि हम शुरू से ही फ्लैट चप्पलें पहने या ऑर्थोपेडिक chappal पहने या जेन्युइन लेदर की chappal पहने, जो जेन्युइन मटेरियल है, जैसे रबड़ हो गया या लेदर हो गया, और ऐसा कोई भी प्रोडक्ट ना पहने जो पॉलीथीन से बना हो या प्लास्टिक हो, जो पैरों के लिए नुकसानदेह हो, स्किन के लिए नुकसानदेह हो और हमारा बॉडी स्ट्रक्चर ख़राब करता हो। एक बात तो ये। दूसरी बात ये कि हम क्या करते हैं, एक chappal या जूती या जूता जो भी लेडीज़ खासकर, और जेंट्स में भी है ये प्रॉब्लम, पर ये वीडियो आज लेडीज़ स्पेशल है तो उनके बारे में बता रहा हूँ मैं आपको। तो क्या होता है कि थोड़ा दिन पहनने के बाद जो सस्ती सैंडल्स या प्लास्टिक सोल की या ईवा सोल की या फोम सोल की लेडीज़ें फैंसी chappal ले लेती हैं, तो वो क्या होता है थोड़ा सा जो ऐसे एक साइड से बेंड होने लगती है, एक साइड से टेढ़ी हो जाती है सैंडल नीचे से सोल से। आपने देखा होगा लेडीज़ों को पहने कि एक साइड से जनरल बैंड होने लगती है, उसके बाद भी लेडीज़ पहनी होती है तो उससे और ज़्यादा बॉडी स्ट्रक्चर जो अलाइनमेंट है बॉडी का वो डिस्टर्ब होता है, जिससे क्या होता है धीरे धीरे करके कमर की नसों में और अपनी मसल्स में और हड्डियों में ज़ोर आने लगता है, जिससे धीरे धीरे पूरी बॉडी का स्ट्रक्चर ख़राब होने लगता है और ये फिर एक परमानेंट दर्द और तकलीफ़ बन जाती है जो लेडीज़ें ज़्यादातर सफ़र करती हैं आफ्टर थर्टीज़। या आपने ज़्यादातर हर घर में ये प्रॉब्लम आपने देखी होगी कि कमर दर्द, एड़ी दर्द, घुटन दर्द, क्योंकि ये हील है और जो ये अपन लेदर के अलावा, रबड़ के अलावा मटेरियल्स जो यूज़ करते हैं, ये हमारी प्रॉब्लम्स बढ़ाती है, क्योंकि पैर का जो नीचे का तलवा होता है उसमें बहुत सारी नसें होती हैं बॉडी की, जाके वहाँ पे एंड होती हैं। तो वो जो पैर से गर्मी निकलती, पसीना निकलता है, जो रबड़ और लेदर छोड़ के जो मटेरियल होते हैं वो उसको एब्जॉर्ब नहीं करते, वो उसे रिफ्लेक्ट करते हैं। तो बॉडी से तो जो निकल रही है, निकलती जा रही है जब अपन वॉक कर रहे हैं, चल रहे हैं, खड़े हैं या दिन भर हमने पहना है, तो वो तो निकल रही है, और बाकी वो मटेरियल जो है, जो लेदर नहीं है, रबड़ नहीं है, वो रिफ्लेक्ट वापस कर रहा है गर्मी को बढ़ा के। ज़मीन की गर्मी भी है और आपकी बॉडी की गर्मी को भी रिफ्लेक्ट कर रहा है, तो वो आपके पैरों के लिए, आपकी स्किन के लिए और आपके हेल्थ के लिए बहुत ज़्यादा नुकसानदेह हो जाता है। तो इसको अवॉइड करने के लिए आप घर में यही सलाह दें और अपनी जो भी लेडीज़ हैं, वुमेंस हैं, माँ हैं, चाची हैं, बहन हैं, वाइफ हैं, उनको सलाह दें कि ऑर्थोपेडिक ही chappal यूज़ करें या फिर प्लेटफॉर्म एकदम फ्लैट चप्पल्स यूज़ करें, खासकर रबड़ हो या लेदर हो। और बस एक प्रॉब्लम है इस समय लेदर की लेडीज़ चप्पलें बहुत कम मिलती हैं, कुछ ही ब्रांड बना रहे हैं। तो ऐसे ही मैं एक ब्रांड का आपको रिव्यू और अनबॉक्सिंग देने वाला हूँ। ये है बाटा।
बाटा की chappal है, स्कॉल नाम से आती है लेडीज़ सीरीज़, ये लेदर की होती है। जैसे इसका आर्टिकल मैं आपको बता दूँ, six seven four six nine one six इसका आर्टिकल है। इसके दो तीन मॉडल हैं मेरे पास, तो पहले अनबॉक्सिंग कर लेते हैं, फिर मैं आपको बताता हूँ। पहले ये मॉडल कर लेते हैं। ये वाला मॉडल है six seven four, article number है four six two nine, six seven four four six two nine. इसकी एम आर पी है सिक्सटीन नाइन्टी नाइन। ये बाटा की है, बाटा का स्कॉल सेगमेंट है और ये लेदर बनाता है। ये सेगमेंट की चप्पलें जो हैं बाटा की, ये लेदर आती हैं और विथ orthopedic sole. पहले मैं अनबॉक्सिंग कर लेता हूँ, फिर आगे बताता हूँ। पहले आपको chappal दिखा देता हूँ। देखिए हील दिख रही है आपको, ये हील नहीं होती, यहाँ तक इसमें पैडिंग होती है, होता प्लेटफॉर्म सोल ही है। यहाँ पैडिंग कम हो जाती है क्योंकि ज़्यादा प्रेशर एड़ियों पे ही होता है, तो थोड़ा सा यहाँ पे पैडिंग ज़्यादा करते हैं। हील पतली ही है, वो लग रहा है कि ये हील है, हील नहीं है, ये प्लेटफॉर्म सोल है और अंदर पैडिंग है, इसमें इतनी मोटी हील नहीं होती। तो ये पूरी स्टिचिंग है पेस्टिंग के साथ साथ, तो इससे ये मजबूत भी बनी रहती है। सोल पीयू सोल है, lightweight भी होता है, ग्रिप्ड भी होता है, स्लिप नहीं करता। अब ऊपर से दिखाता हूँ, ये प्योर लेदर है, इसकी लाइनिंग भी लेदर की है, ये नीचे का पैड भी लेदर का है। फिर ये इसमें इसमें जो कुशिंग कुशनिंग दी हुई है, ये आपके वेट को और जो जर्क लगता है पैरों में, हड्डियों में, वो एब्जॉर्ब करता है। आपके पैरों से जो पसीना निकलता है वो ये एब्जॉर्ब करता है, हीट एब्जॉर्ब करता है। ये ऑल वेदर chappal होती है, बस बारिश में ऑल वेदर मतलब कह सकते हैं कि बारिश में आपको बहुत ज़्यादा यूज़ नहीं करना है, मतलब बार बार भीगे, थोड़ा बहुत जो पानी पड़ता है वो चलता है, पर वॉश नहीं करना है आपको। ये polishable होती है, पॉलिश कर लेंगे फिर फ्रेश हो जाएगी। फुल लेदर है, स्टिचिंग भी है और comfortable. देखिए आपको इससे समझ में आ रहा होगा, एकदम सॉफ्ट और प्योर लेदर है। तो ऐसी चप्पलें यूज़ करने से आपको कंफर्ट भी मिलेगा। अगर आपको हल्की बहुत प्रॉब्लम भी है या अभी भी आपको प्रॉब्लम, जैसे कुछ लेडीज़ों को शुरू हो जा हो गई है, केड़ी दर्द है, पंजों में दर्द है, घुटन में दर्द है, तलवे आपके बहुत ज़्यादा जलते हैं तो पसीना ज़्यादा निकलता है, गर्माहट लगती है, एकदम ज़्यादा पैर जलने लगते हैं गर्म लग के, तो आपके लिए chappal बेस्ट होगी। इसमें आपको कंफर्ट मिलेगा, एड़ियों पंजों में आराम मिलेगा, एड़ियाँ दुखेंगी नहीं, इसके दर्द में कमी आएगी और घुटन के दर्द में कमी आएगी और बॉडी का अलाइनमेंट भी सही होगा धीरे धीरे करके। तो कोशिश करिए आप orthopedic ही chappal यूज़ करें, इसे नॉर्मल वैसे डॉक्टर chappal कहते हैं।
ये कई मॉडलों में आती है। इसका आर्टिकल है ये six seven four four six two nine और sixteen ninety nine M R P है इसकी। आपको ये बाटा की ऑफिशियल वेबसाइट पे ऑनलाइन भी मिल जाएगी और बाटा के शोरूम में भी आपको ये मिल जाएँगे, इसके मॉडल्स मिल जाएँगे बहुत सारे। और नॉर्मल शॉप जो अच्छी ब्रांडेड शॉप है, वहाँ भी आपको मिल जाएगी। तो मैं आपको रिकमेंड यही करूँगा कि ऑनलाइन ना मंगा के, मैं रिकमेंड कर रहा हूँ, मैं आपको मना नहीं कर रहा हूँ, मैं बार बार ये बोलता हूँ, मैं आपको रोक नहीं रहा हूँ कि आप ऑनलाइन लें। ये मेरा मेरी सलाह है आपको, मेरा एक्सपीरियंस है, क्योंकि chappal ऐसी चीज़ें हैं कि जब तक हर इंसान का बॉडी वेट अलग अलग होता है, पंजे का साइज़, चौड़ाई, किसी की हड्डी ऊँची होती है, किसी का फ्लैट toe होता है, तो एक फ्लैट फुट होता है, तो आप जाके जब तक पहन के नहीं देखेंगे, हर मॉडल अलग अलग शेप और साइज़ का होता है, चौड़ाई ज़्यादा होती है किसी की, लंबाई इसमें फ़र्क होता है चौड़ाई में, किसी की बेल्ट लूज़ होती है, किसी की टाइट होती है, किसी का सोल बहुत ज़्यादा पतला होता है, किसी का मोटा होता है, वेट ज़्यादा है तो उसके हिसाब से आपको कुशनिंग भी ज़्यादा लेनी पड़ेगी। तो ये तभी मुमकिन होगा कि आप शॉप पे जाएंगे, पहन के फील करेंगे कि आपके लिए बेहतर मॉडल कौन सा है। सिर्फ आपको डिज़ाइनिंग नहीं देखनी है, जब आपको कंफर्ट देखना है तो आपको पहन के देखना पड़ेगा कि आपकी बॉडी वेट के हिसाब से पहन के वहाँ उसे पहन के और चल के देखें उनके शोरूम के अंदर या शॉप के अंदर, तो आपको कंफर्ट समझ में आएगा। इसलिए मैं मना करता हूँ कि ऑनलाइन ना लें। कोई ऐसा नहीं है कि आप ऑनलाइन ले रहे हैं तो मुझे कोई प्रॉब्लम है, आप ले सकते हैं, आपकी मर्ज़ी है। ये मेरा, मेरी, मेरा एक्सपीरियंस जो है और मेरी राय, मैं आपको सलाह दे रहा हूँ खाली कि कोशिश करें तो शॉप से जाके ही परचेस करें। अब मैं आपको इसका दूसरा मॉडल भी दिखाता हूँ। अब देखिए इसमें भी जैसे ये सोल मोटा दिख रहा है आपको, ये हील नहीं है, कुशनिंग ज़्यादा है, ज़्यादा कुशनिंग है तो उससे क्या होता है, जैसे जो ज़्यादा वेटेड हैं, जो लेडीज़ों में सिक्सटी सेवेंटी अबव हैं, जो जिनका वेट बहुत ज़्यादा है, तो उनको अगर ये फ्लैट लेंगे तो थोड़ा सा तकलीफ होगी। तो ये हल्की है, एकदम lightweight है, पत्ते के जैसा वज़न है, और ये फुल कुशनिंग है। देखिए इसमें लिखा भी हुआ है मेमोरी cushion. तो ये comfortable बहुत हो जाती है, पूरा लेदर है, बद्धी भी लेदर की होती है, ये पैड भी लेदर का होता है, तो ये comfortable बहुत हो जाती है। तो एक मॉडल ये भी है, आप देख सकते हैं। इसका आर्टिकल मैं आपको बता देता हूँ। इसका आर्टिकल है six seven four six nine one six, इसकी एम आर पी है टू टू नाइन नाइन। अब देखिए दोनों मॉडल में फ़र्क है, आ, एक में कुशनिंग ज़्यादा है, थोड़ा सोल प्लेटफॉर्म ही है, आप देख सकते हैं इधर भी मोटा है, और एक्चुअली में जो नीचे का सोल होता है वो इनमें बराबर इन्होंने बैलेंस किया होता है। आपको लगेगा, दिख रहा होगा कि हील है, पर ये हील नहीं है, ये बैलेंस सोल है, अंदर कुशनिंग होती है, अप डाउन जो है वो कुशनिंग है, ज़्यादा यहाँ ज़्यादा होगी, यहाँ थोड़ी कम हो जाती है, और सोल प्लेटफॉर्म ही है तो आपको इसमें दिक्कत नहीं होगी, आपकी प्रॉब्लम कम होगी, एड़ी दर्द है, पंजों में दर्द है या <clears throat> वेट ज़्यादा है तो उनके लिए। तो ये दोनों मॉडल अलग अलग हैं, दो अलग सेगमेंट के लिए। डिज़ाइन मत देखिए कि डिज़ाइन अलग अलग है, किस जिसका वेट ज़्यादा है या कम है, पतले पाँव हैं, उस हिसाब से आप इसे देख के, पहन के अपने हिसाब से ले सकते हैं। तो इसीलिए मैं बोलता हूँ इसके बहुत सारे मॉडल आते हैं तो आप जाएँ शॉप पे देखें, बाटा के शोरूम पे चले जाएँ या मल्टी ब्रांडेड शॉप पे आपको मिल जाएँगे तो आप जाएँ और परचेस करें। गारंटीड आपको कंफर्ट मिलेगा, पैर जलेंगे नहीं, पसीना एब्जॉर्ब करेगा ये आपका, पैरों में आराम देगा, पैर जलेंगे नहीं, हीटअप नहीं होंगे, बहुत देर भी पहने रहने के बाद आपको डिस्कम्फर्ट महसूस नहीं होगा। अब तो ये हो गई चप्पलें। अब मैं आपको orthopedic sole पे शूज़ दिखाता हूँ। जैसे अब ठंड आ रही है तो ठंड में होता है कि लेडीज़ों को थोड़ा ठंड के हिसाब से भी कंफर्ट चाहिए होता है, पैक हो, वो तो चप्पलें थी। ये जूती है देखिए, lightweight sole है, ईवा सोल दिया हुआ है इसमें, और ये आर्क सपोर्ट के साथ कुशनिंग दी हुई है, इसको memory foam की कुशनिंग कहते हैं। ये बहुत ज़्यादा कंफर्ट हो जाती है, एकदम lightweight. तो जैसे आप मॉर्निंग वॉक करते हैं और आपको जैसे जनरल पहनना है दिन भर ठंड के हिसाब से या मॉर्निंग वॉक के हिसाब से लोग लेडीज़ें लेती हैं, लड़कियां लेती हैं, तो ये बहुत अच्छी lightweight जूती है। इसके बहुत से मॉडल आते हैं orthopedic sole पे, मार्केट में आपको बहुत सारे ब्रांड्स के मिल जाएंगे। कोशिश करिए lightweight देख के लीजिए। ये आर्क सपोर्ट से बहुत कंफर्ट बढ़ जाता है जूतियों का। तो ये जूती भी है, ये गनूची ब्रांड की है, आ, मेरे पास आती है ये, eight ninety nine M R P है विथ memory foam. ये जूती जो है वो ऑर्थोपेडिक है, orthopedic sole पे है, comfortable है, lightweight है। बहुत सारे मॉडल आते हैं, इसके भी कलर आते हैं, इसका ब्लैक कलर आता है, मैरून कलर आता है, इसमें ये विदाउट स्ट्रेप की भी आती है। ये जस्ट मैंने आपको इसलिए वीडियो में ये एक मॉडल दिखाया है कि बहुत बड़ा वीडियो हो जाएगा, तो आपको मार्केट में बहुत सारी मिल जाएंगी light weight with memory foam लीजिए आप, तो ये आपको सुबह मॉर्निंग वॉक में या वॉकिंग के लिए या दिन भर पहनने के लिए बहुत comfortable होगी। ठंड का समय आ गया है, अगला सीज़न ठंड का ही है पूरा, अब शुरू ही हो गई है लगभग ठंड, तो ये आपको ठंड में आरामदेह भी रहेगी, सॉक्स के साथ पहन सकते हैं। ये वॉशेबल होती हैं, फुल वॉशेबल है, और ये वन मैश अपर है तो comfortable भी है। और ये मजबूती के लिए इन्होंने यहाँ पे सिंथेटिक लगा के रखा है कि ठोकर वोकर लगने से मैश कटे ना, और फ्लेक्सिबल है, और वेट तो बहुत ही lightweight है, एकदम ज़्यादा lightweight है, comfortable है, और रेंज भी बहुत नहीं, एट नाइन्टी नाइन है। मार्केट में आपको ये इजीली मिल जाएगी। बहुत से ब्रांड बनाते हैं, जैसे गनूची की है, बॉन्कर्स की आती है, और भी बहुत से ब्रांड बनाते हैं, बाटा भी बनाता है और लिबर्टी भी बनाता है। थोड़ा रेंज इनकी हाई होती है, तो ये मार्केट में आपको बहुत से ब्रांडों में मिल जाएंगी। तो ये देख के लें कि आपको comfortable हो, और ये आपके बॉडी स्ट्रक्चर और अलाइनमेंट के लिए भी अच्छी होती है। इससे आपके एड़ी दर्द, पंजे दर्दों में और कमर दर्द में भी फ़ायदा मिलेगा, comfortable रहेगी ये। तो ये वीडियो मैं चाहता हूँ आप अपने घर की लेडीज़ों को, बहनों को, माओ को, बीवियों को दिखाएं और उन्हें बताएं कि किस तरीके के प्रोडक्ट यूज़ करने चाहिए, क्योंकि आगे जाके उनको प्रॉब्लम ना हो।
वो प्रॉब्लम से बचना चाहते हैं, एड़ी दर्द, कमर दर्द, पंजे दर्द की, तो उनके लिए यही प्रोडक्ट ज़्यादा बेहतर होते हैं। पर लेडीज़ें क्या है, फैंसी और हील और फैशन के हिसाब से प्रोडक्ट परचेस करती हैं, वो ये नहीं देखती कि आगे इसके क्या साइड इफ़ेक्ट होंगे हमें, तो वो आगे जाके फिर उन्हें प्रॉब्लम क्रिएट होने लगती है। तो ये सब चीज़ें अगर लेडीज़ भी ध्यान देने लगें तो जैसे जेंट्स में ये प्रॉब्लम बहुत कम है, मतलब होती भी है तो पचास पचपन साल के बाद, साठ साल के बाद ये प्रॉब्लम होती है, वो एज एज फैक्टर की वजह से, या वो एक्सरसाइज नहीं कर रहे हैं, या प्रॉपर वॉकिंग मॉर्निंग वॉक नहीं कर रहे हैं, या डाइट प्रॉपर नहीं है तो होती है। पर लेडीज़ों में ज़्यादातर ये है ही, तीस साल के बाद ये प्रॉब्लम होने लगती है कमर दर्द, आजकल तो पच्चीस साल के बाद भी देखी जाती है। तो कोशिश करें कि प्रोडक्ट वो यूज़ करें जो दिखने में ठीक हो ना हो, पर बॉडी के लिए ठीक हो, आपकी बॉडी स्ट्रक्चर के लिए ठीक हो, आपकी हेल्थ के लिए ठीक हो। तो वीडियो भी बहुत बड़ा हो गया, तो आज के वीडियो में इतना ही। होप ये वीडियो पसंद आया होगा। ये आप शेयर करिए, लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए, और ये वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा आप शेयर करिए अपने लेडीज़ फ्रेंड्स के साथ, और घर में जो आपके लेडीज़ हैं, वुमेंस हैं, बहनें हैं, माएँ हैं, सबके साथ, तो मम्मी हैं, तो उनको फ़ायदा मिल सके और वो उनकी जो प्रॉब्लम्स है उसमें कमी आ सके। तो होप आपको आज का ये वीडियो पसंद आया हो। बाय।